नमस्कार, मैं हूँ शिवेंद्र श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं Shreshth Bharat. केंद्र सरकार और किसानों के बीच तनातनी में नई खबर सामने आ रही है। बड़ी खबर यह है कि सरकार ने पेशकश की है कि पांचवी बार वो किसानों से बात करने के लिए तैयार हैं। इसके लिए बाकायदा कृषि मंत्री, केंद्रीय कृषि मंत्री अर्जुन मुंडा की तरफ से ऑफर दिया गया है कि अगर किसान चाहें तो सरकार के साथ फिर से बातचीत हो सकती है। सरकार ने पांचवें दौर की बातचीत का न्योता दिया है किसानों को। सभी मांगों पर विचार करने के लिए किसान की तैयार है सरकार और सभी बातों को सामने रख करके ये भी तय किया जाएगा कि कौन सी मांग कितने दिनों में पूरी की जा सकती है। पांचवें दौर की बातचीत के लिए आगे बढ़ने के लिए सरकार ने किसानों से कहा है। साथ ही साथ हम आपको ये भी बता दें, इससे पहले 16 फरवरी से जो ये आंदोलन शुरू हुआ था वो लगातार बड़ा रूप लेता जा रहा है और कई बार किसान आंदोलन के दौरान अंदर आने की कोशिश कर चुके हैं दिल्ली के भीतर। अभी भी अंबाला के पास शंभू बॉर्डर पर किसान जमा हुए हैं, उन पर आंसू गैस के गोले छोड़े गए और उससे पहले उनको ये भी ताकीद दी गई कि वो आगे न बढ़ें वरना उनके खिलाफ एक्शन हो सकता है। आपको ये भी बता दें कि किसानों के नेता ने खुद भी अपील की कि किसान दिल्ली की तरफ न बढ़ें, लेकिन किसान नहीं माने और वो आगे बढ़ने लगे, जिसके बाद उन पर आंसू गैस के गोले छोड़े गए। ऐसे में सवाल ये उठता है कि किसानों की अगर बातचीत इस बार भी फेल रहती है तो आखिर रास्ता क्या निकलेगा। केंद्र सरकार के सामने सबसे बड़ी मुश्किल ये है कि लोकसभा चुनाव होने वाले हैं, किसानों का मुद्दा बहुत बड़ा मुद्दा है और इस पर चुनाव की विसात तय होनी है और इससे पहले अगर ये तकरार, ये दूरी कम नहीं होती है तो किसानों का ये आंदोलन सरकार के लिए नुकसानदेह हो सकता है। हालांकि केंद्र सरकार ने साफ किया है कि वो किसानों की मांगों को मानने के लिए तैयार हैं, लेकिन हर चीज़ में वक्त लगता है। सबसे बड़ा पेच जो फंसा हुआ है वो एमएसपी को लेकर के है और केंद्र सरकार का कहना है कि किसान जो एमएसपी की मांग कर रहे हैं उस पर चर्चा की जानी चाहिए, थोड़ा वक्त दिया जाना चाहिए और उसके बाद तय होगा कि क्या रास्ता निकलेगा। इसके अलावा बिजली की बात को लेकर के, इसके अलावा तमाम और बिल्स को लेकर के किसान अपनी मांगे पूरी करने के लिए कह रहे हैं और इसी को लेकर के आंदोलन कर रहे हैं। फिलहाल अभी ये तकरार खत्म होती हुई नहीं दिख रही है, लेकिन अच्छी बात यह है कि पांचवें दौर की बातचीत का न्योता केंद्र सरकार ने किसानों को दिया है और खुद कृषि मंत्री अर्जुन मुंडा ने किसानों से कहा है कि वो बात करने के लिए तैयार हैं, यानी कि अगर ये गतिरोध दूर होता है तो किसानों का मुद्दा सुलझ सकता है। लेकिन जिस तरह से चार बार बात बेकार गई है, बात नहीं सफल हो पाई, उससे लगता है कि पांचवी बार भी किसान अपनी बातों को लेकर के ही अड़े रहेंगे। रास्ता निकलेगा एमएसपी की बात पर ही और इसी बात को लेकर किसान लगातार कह रहे हैं कि किसानों को एमएसपी जो लागू किया जाना है उसके बारे में ठोस कोई सरकार जवाब दे और इस पर नियम बनाए, कायदा कानून बनाए। लेकिन सरकार का कहना है ये लंबे प्रोसेस हैं और इसमें बहुत कानूनी अड़चनें होती हैं, उनको सबको देखने के बाद तय किया जाएगा कि क्या रास्ता निकले। फिलहाल ये रास्ता निकलता है या नहीं निकलता है, लेकिन लोकसभा चुनाव के पहले जो तकरार है, जो दीवार बड़ी हुई है, ये बड़ी मुश्किल पैदा कर सकती है केंद्र सरकार के लिए। इसलिए लगातार कोशिश है कि किसानों से बातचीत करके इस समस्या का हल निकाला जाए, लेकिन इस बीच किसान लगातार आंदोलन कर रहे हैं और वो अपनी मांगों को लेकर अड़े हुए हैं। कहीं-कहीं तकरार, कहीं-कहीं आंसू गैस के गोले, लाठीचार्ज और प्रदर्शनकारियों के खिलाफ बल भी प्रयोग हो रहा है। बावजूद इसके ये थमने का नाम नहीं ले रहा है और ऐसे में अगर बातचीत विफल होती है तो यह रास्ता और मुश्किल हो सकता है। अब देखना यह है कि केंद्र सरकार इसमें क्या रास्ता निकालती है जिससे किसान उनकी बात भी मान जाए और ये पूरा विवाद खत्म हो सके।
Shreshth Bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें Shreshth Bharat.